नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल kb electrical maintenance में। दोस्तों aajke video में hum aapko batane bale hain कि किस प्रकार से देखिए यहाँ पर जो fuse कवर लगा हुआ है ये किस वजह से इस प्रकार से डैमेज होता है, किस प्रकार से जल जाता है, क्या इसमें गलती हो जाती है, क्या कमी आ जाती है जिसके कारण ये जलता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो हमारे electrical का कनेक्शन होता है, अगर उसमें कोई भी loose connection रह जाता है, लूज़ थोड़ा भी लूज़ रहेगा तो वहाँ पर जो कॉन्टैक्ट है वहाँ पर स्पार्किंग होती है। लोड जब भी कनेक्ट होता है और लोड स्पार्किंग जब होगी तो ये इस प्रकार से इसको डैमेज कर देता है, जला देता है। या फिर उसमें loose connection ना होने के कारण जो लोड है वो ओवरलोड हो जाता है, जो हमारा equipment लगा हुआ है उसकी रेटिंग के हिसाब से ज़्यादा लोड हो जाता है, तब भी ये इसको जला देता है। या फिर ये loose connection अगर हमने टाइट अच्छे से किया है फिर loose connection अपने आप कैसे हो जाता है, इसका क्या कारण होता है। तो देखिए यहाँ पर अगर हमारा जो वायर है जो उसमें कनेक्ट है उसके बीच में अगर कोई भी कार्बन आ जाता है, थोड़ा भी कार्बन आ जाता है, फिर वो कार्बन क्या करता है, जो कांटेक्ट है आप उसमें उसको मिलने नहीं देता है और धीरे धीरे कार्बन है वो वहाँ पर ज़्यादा बढ़ जाता है और जो भी हमारे कॉन्टैक्ट होते हैं उसको डैमेज करता जाता है। और डैमेज करने के बाद क्या होता है, जो हमारे वायर हैं वो लूज़ हो जाते हैं, loose connection हो जाता है, उसके कारण यहाँ पर स्पार्किंग होगी और स्पार्किंग होने के बाद यहाँ पर इस प्रकार से कोई भी equipment है वो जल जाएगा। तो इसी प्रकार से ये इस प्रकार से जल जाता है, यही foult होता है। तो अगर अब हम आपके रिप्लेस करेंगे इसको तो हमें क्या चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे ये आगे हमारा fuse है वो ख़राब ना हो, सही रहे। तो अब हमें इसको रिप्लेस करना है। तो रिप्लेस करने के लिए सबसे पहले जो पुराना जला हुआ हमारा fuse कवर था उसको हमने निकाल दिया है और उसके बाद जो ये दोनों इनपुट और आउटपुट में जो वायर कनेक्ट थे उनमें बहुत कार्बन आ गया था। तो सबसे पहले हमने क्या किया, ये जो चाकू की सहायता से दोनों वायर का पूरी तरह से जो कार्बन था उसको क्लीन किया है और जो वायर्स को अच्छे से ट्विस्ट कर लिया है, टाइट कर लिया है और इसके बाद ही हम इसको कनेक्ट करेंगे। अगर इसमें कार्बन रह जाता, हम ऐसे ही कनेक्ट कर देते तो कुछ टाइम बाद फिर से हमारा fuse कवर है वो जल जाता। तो इसके लिए हमने इसका कार्बन को सबसे पहले साफ़ किया है अच्छे से और उसके बाद देखने कनेक्शन करेंगे जब, तो जो भी कनेक्ट करेंगे हम electrical का कोई भी कनेक्शन करेंगे तो इसको हम पूरी तरह से टाइट करेंगे, इसमें बिल्कुल भी लूजिंग नहीं रहने देंगे। अगर लूजिंग रहेगी तो दोबारा ये हमारा fuse कवर है वो पूरी तरह से जल जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए हमारा इनपुट में या आउटपुट में दोनों जगह हमें अच्छे से इसको टाइट करना है, बिल्कुल इसको लूज़ नहीं रहने देना है।
तो इसको हम जितना हमसे हो सकेगा हम उतना टाइट करेंगे। जब बिल्कुल फुल टाइट हो जाएगा तो इसमें कोई भी प्रकार का loose connection नहीं रहेगा, जिसके कारण जो भी हमारा लोड रहेगा उसके हिसाब से ये अपने आप जो सही से काम करेगा, ये ख़राब नहीं होगा, डैमेज नहीं होगा। तो देखिए हमने इसके दोनों कनेक्शन को कर लिया है, इनपुट में और आउटपुट में। और इसके बाद यहाँ पर देखिए जो हमारा fuse लग, कवर लगा हुआ है उसको पीछे सीट लगी हुई है, उसमें हम टाइट कर देंगे, फिक्स कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर इस प्रकार से फिक्स कर देंगे। और फिक्स करने के बाद उसमें जो हमारा fuse था, जितने रेटिंग का हमारा fuse लगा हुआ था तो उतने रेटिंग का हम यहाँ पर fuse लगा देंगे। तो इससे क्या होगा, अगर हमारा आउटपुट में ओवरलोड होगा या हमारा वहाँ पर शॉर्ट सर्किट होगा तो उसके कारण जो fuse है वो ब्रेक हो जाएगा और जो हमारे equipment लगे हैं उसको वो सेव कर देगा। तो यहाँ पर देखिए हमने fuse को लगा दिया है और fuse को लगाने के बाद जो हमारा मेन स्विच है हम उसको ऑन कर देंगे। तो मेन स्विच को ऑन करने के बाद अब हम इसका करंट चेक करेंगे कि कितना करंट आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर 7.5 या 7.6 करंट अभी फ़िलहाल आ रहा है इस पर। तो ये अब हमारा करंट है वो बिल्कुल सही है, इसमें कोई ज़्यादा करंट नहीं आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर जैसे ही हमने fuse स्विच को ऑन किया था तो जो हमारे एक और फेस का जो ग्रिप था यहाँ पर भी स्पार्क हुआ था। तो देखिए यहाँ पर भी कार्बन है, तो यहाँ पर हम इस कार्बन को भी साफ़ कर लेंगे और साफ़ करके इसके कनेक्शन को दोबारा कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने साफ़ कर लिया है इसके कनेक्शन को और दोबारा कनेक्ट कर दिया है। और दोबारा कनेक्ट करने के बाद फिर से हम इसको ऑन करके देखेंगे, जिससे जो हमारा चेक हो जाएगा कि इसमें अब कोई भी loose connection नहीं रह रहा है। तो देखिए यहाँ पर अब हम इसको वायर को भी हिला के देख लेंगे कि लूज़ तो नहीं रहा है। अगर लूज़ रहेगा तो इसमें बहुत तेज़ स्पार्क फिर से करेगा। तो यहाँ पर ये कनेक्शन है वो सही हो गया है।